हेलो बच्चों, हमारी क्लास चल रही है application of derivative की, जहां पर हम अपनी लास्ट क्लास में increasing and decreasing function का कॉन्सेप्ट सीख चुके हैं और हम आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं tangent and normal. ये भी हमारे लिए जो मैंने आपको लास्ट क्लास में ही बोल रखा था कि application of derivative में इंपॉर्टेंट टॉपिक है tangent and normals का। यहाँ से भी हमें बोर्ड में क्वेश्चंस मिलते हैं, मिलने के चांसेस रहते हैं, फोर मार्क का क्वेश्चन मिलता है। तो आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं tangent and normal. और जिन्होंने अभी भी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है उनके लिए मैं लिंक आई बटन में दे रहा हूँ, वो वहां से क्लिक करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। चलो फिर स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की क्लास tangent and normal. अब बेटा आज की जो क्लास है हमारी, हम आज की क्लास को दो पार्ट्स में बनाएंगे। जो हमारी आज की क्लास है, हम आज की क्लास में सीखने वाले हैं slope of tangent and second is slope of normal, ठीक। और इसके किस तरह के क्वेश्चंस हमें बोर्ड में मिल सकते हैं हम उनको भी देखेंगे आज की क्लास में। तो अब आज की क्लास को करने से पहले मैं आपको यहाँ पर कुछ इलेवेंथ के कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपने स्ट्रेट लाइंस में पढ़े थे उनको क्लियर करता हूँ, क्योंकि बेसिकली tangent क्या है, यहाँ पर tangent हमने पढ़ा हुआ है कि एक स्ट्रेट लाइन ही होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, सपोज हमें कोई एक फंक्शन दिया गया है, भाई एफ एक्स एक फंक्शन दे दिया गया है आपको। अब मैंने कहा कि भाई एफ एक्स एक फंक्शन है, हमने रैंडमली कोई एक फंक्शन ले लिया, ये हमारा एक फंक्शन हो गया, इस तरह से हमारा एक फंक्शन है, ठीक है, this is F x. अब अगर हमको बोला जाता है कि भाई यहाँ पर एक ये पर्टिकुलर फंक्शन पर यहाँ पर हमने एक tangent ड्रॉ किया, तो इस tangent की इक्वेशन फाइंड आउट आपको करने के लिए बोली जाएगी कि find the equation of this tangent at this point. Suppose ये पॉइंट हम ले लेते हैं पी अल्फा एंड बीटा, और एंड normal भी हमें यहाँ मिल रहा है। अब हमने normal क्या पढ़ा हुआ, normal means basically perpendicular, ठीक है। तो इस tangent के परपेंडिकुलर अगर कुछ है, ये है हमारा, तो इसको हम बोल सकते हैं ये हमारा tangent है, और ये जो हमें मिल गया second one is that is normal, ठीक है। तो इसका स्लोप फाइंड आउट करना है और इसकी इक्वेशन फाइंड आउट करनी है, डिफरेंट डिफरेंट तरह से हमें कंडीशंस दी जाएंगी। तो पहले हम देखते हैं, देखो हमें जो मिला tangent क्या हमारा बेटा एक स्ट्रेट लाइन ही तो है। तो हम पहले स्ट्रेट लाइन के कॉन्सेप्ट जो हमने इलेवेंथ में पढ़े एक बार उनको क्विक रिवाइज कर लेते हैं, जो मुझे यहाँ पर यूज करने हैं, ठीक है। तो देखिए अब फर्स्ट अगर मैं देखता हूं तो हमने पढ़ा था कि भाई अगर एक स्ट्रेट लाइन है एक्स वन और y one and x two y two, यहां से पास आउट होती है, ठीक है।
यहाँ से पास आउट होती है। एक स्ट्रेट लाइन है जो इन दो पॉइंट से पास आउट होती है, तो इसका स्लोप कितना होता था हम लास्ट क्लास में देख चुके हैं इलेवेंथ में। तो हमें यहाँ पे स्लोप मिलता था, स्लोप को हम ले लेते थे m या फिर tan थीटा भी हम यूज करते थे, और ये होता था हमारा y two minus y one upon x two minus x one. हमने एक स्लोप ये देखा था, क्योंकि हम आज की क्लास में स्लोप की बात कर रहे हैं, और आप लोगों को ये तो क्लियर ही है कि स्लोप क्या है, जिसको नहीं पता वो भी कमेंट सेक्शन में बताना कि जिसको अभी ये नहीं पता कि भाई स्लोप क्या होता है, ठीक है। या फिर हमें लाइन अगर दी गई है a x plus b y is equal to c, तो यहाँ से हम क्या करते थे, अगर हमें स्लोप फाइंड आउट करना होता था हम निकालते थे b y is equal to minus a x plus c और y is equal to minus a upon b x plus c upon b. तो जो x का कोफिशिएंट होता था, क्योंकि हमने इक्वेशन पढ़ी है y equal to m x plus c, तो यहाँ से y आपका m कितना हो गया, अगर मैं यहाँ से कंपेयर करता हूँ तो आपका स्लोप या फिर tan थीटा यहाँ से आपको मिलेगा माइनस का a अपॉन b, ठीक है। एंड सेकेंड वन अगर हम बात करते हैं, अभी इस क्लास में मुझे सिर्फ स्लोप से मतलब है, तो मैं अभी आपको स्लोप की चीजें बता रहा हूँ जो हमने इलेवेंथ में पढ़ी है। अब अगर हम यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, थर्ड पॉइंट की, तो थर्ड पॉइंट हमने पढ़ा था if two lines are parallel then, then m1 into is equal to m2, ठीक है। एक हमने ये भी पढ़ा हुआ है, अगर दो लाइंस पैरेलल है तो दोनों का स्लोप क्या होता है, इक्वल होता है। फोर्थ पॉइंट हमने पढ़ा है if two lines are perpendicular, तब हमने क्या पढ़ा है भाई, m1 into m2 is equal to minus one, हमने ये भी देखा हुआ है, ठीक है। ये कंडीशन हमें टेंजेंट और normal में मिलने वाली है। अभी हमने स्टार्टिंग में देखा था टेंजेंट की परपेंडिकुलर ही है normal, तो अगर उसका स्लोप फाइंड आउट करना है तो हम टेंजेंट का निकाल के देन इस कंडीशन का यूज कर सकते हैं। कैसे करना है वो भी क्वेश्चन में हम आगे देखेंगे। फिफ्थ कंडीशन मुझे देखनी है, if a line is parallel to x axis और perpendicular to y axis then slope of this line is zero. हमने पता है कोई भी लाइन अगर एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो उसका स्लोप जीरो होगा, या उसी पैरेलल लाइन को हम क्या बोल सकते हैं कि भाई वो लाइन कैसी है हमारी, वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर है। लाइक मैं कहता हूँ भाई कि ये लाइन है, ये लाइन अगर मैं देखता हूँ एक्स एक्सिस के पैरेलल है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस, और वाई एक्सिस से कैसे है, परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो इस लाइन का स्लोप कैसा हो गया आपका, जीरो। अब सिक्स पॉइंट जो हमें यहाँ पर यूज करना है, सिक्स पॉइंट हमारा मिलता है, सिक्स पॉइंट है if a line is parallel to y axis और परपेंडिकुलर टू एक्स एक्सिस, तब इसका स्लोप क्या होगा भाई, slope of this line is not defined, ठीक है, टेन नाइनटी नॉट डिफाइंड, ठीक है। तो ये इलेवेंथ का कॉन्सेप्ट है स्ट्रेट लाइन का, जो मुझे छोटे फॉर्मूले याद रखने हैं। वैसे तो आप सब अच्छे बच्चे हो, याद ही होगा, नहीं है जिनको वो एक बार इनको रिवाइज कर लिया हमने। अब हम आते हैं अपनी आज की क्लास पर। अब हम देखते हैं कि भाई slope of tangent कैसे फाइंड आउट करना है, स्लोप ऑफ नॉर्मल्स कैसे फाइंड आउट करने हैं और उसके किस तरह के क्वेश्चन मुझे बोर्ड में मिलने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए अब अगर हम इन सबको हटाते हैं, नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है, अदरवाइज आप वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं। अब हम सबको हटाते हैं तो अब हम देखते हैं slope of tangent हम कैसे फाइंड आउट करेंगे अगर हमें बोर्ड में मिलता है निकालने के लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो यहाँ पर देखो कैसे करना है हमें। अब सपोज मैंने कहा था कि भाई हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, एक फंक्शन दिया जा रहा है हमें, ठीक है, एक फंक्शन दिया जाएगा और उस फंक्शन की अगर हम बात करेंगे, इस फंक्शन के किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे हमें एक Tangent ड्रॉ करने को बोला जाएगा। तो जब हमें slope of tangent find out करना है तो हमने सीखा हुआ है कि भाई अगर हम किसी भी फंक्शन को डिफरेंशिएट करते हैं, क्योंकि चैप्टर है applicationofderivatives, अब डिफरेंशिएट करेंगे तो डिफरेंशिएट का मतलब क्या होता है, उस पर्टिकुलर फंक्शन का आपने जो डेरिवेटिव निकाला है वो डेरिवेटिव क्या बता रहा है आपको, Tangent ही तो बता रहा है, स्लोप ही तो बता रहा है ना भाई उसका। एफ एक्स जो आप कहते हो y equal to f x, आप डिफरेंशिएट करते हो तो d y over d x, d y over d x क्या है आपका, स्लोप है, ठीक है। अब स्लोप है हमें ये पता लगा। अब देखो बेटा मैंने जो अभी दोबारा से ग्राफ बनाता हूँ यहाँ पर, अब मैंने कहा कि भाई ये स्लोप है, ये इसका आपने यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पर Tangent ड्रॉ कर दिया, this point is P is equal to alpha and beta. तो अब आप ये फंक्शन है आपका एफ एक्स। अब आपने जब इसको डिफरेंशिएट किया फंक्शन को, तो फंक्शन को डिफरेंशिएट किया तो आपको मिल जाएगा एफ डैश एक्स। फंक्शन कुछ दिया होगा, अभी हम एफ डैश एक्स से काम चला रहे हैं यहाँ पर। अब अगर एफ डैश एक्स मुझे मिला तो वो क्या बता रहा है, उस पूरे फंक्शन का स्लोप बता रहा है एट एवरी पॉइंट। लेकिन Tangent क्या होता है, Tangent की कंडीशन होती है कि भाई वो फंक्शन को या ग्राफ को, किसी भी ग्राफ को एट पर्टिकुलर सिंगल पॉइंट पे टच करता हुआ निकलता है, इंटरसेक्ट नहीं करता। अब मुझे Tangent इस पॉइंट पे चाहिए, लेकिन जो एफ डैश एक्स है वो तो हर पॉइंट का बता रहा है, इसका ही बता रहा है, इसका ही बता रहा है, इसका ही बता रहा है। तो अब अगर मुझे इस पॉइंट का स्लोप चाहिए तो इस पॉइंट के स्लोप के लिए मुझे करना क्या होगा, ये पॉइंट क्या हमारा Tangent पे भी है और यही पॉइंट हमारा कर्व पे भी है, तो ये पॉइंट दोनों को सेटिस्फाई करेगा। तो जो हमने एफ डैश एक्स निकाला है, मीन्स जो d y over d x निकाला है, वो d y over d x क्या कर देंगे हम, इस particular d y over d x में ये वाली वैल्यू पुट कर देंगे अल्फा बीटा, ठीक है। तो ये क्या होगा, उस Tangent का ग्राफ हो गया, स्लोप हो गया, सॉरी।
अब अगर यहाँ पे slope of tangent निकालना है तो मतलब हमें करना क्या है, dy over D x निकालना है, और कहाँ निकालना है, एट अल्फा बीटा, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, पी पॉइंट पे। अब हमने देखा कि भाई ये तो हमें मिल गया slope of tangent. अब उसके बाद हमें मिला स्लोप ऑफ normal. तो normal मैंने क्या देखा था, normal हमने अभी देखा था कि normal क्या होगा, इसके परपेंडिकुलर होगा। अब दो लाइन से एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो कंडीशन क्या होगी भाई, m one into m two is equal to minus one. अब हमने मान लिया कि भाई normal का स्लोप जो है वो m2 है, तो m2 की वैल्यू कितनी आ गई, minus one upon M one, और एम वन की वैल्यू कितनी आई है आपकी, minus one upon d y over d x. और इसी पॉइंट की बात कर रहा हूं तो पॉइंट हो गया हमारा अल्फा एंड बीटा, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, slope ऑफ normal जो आएगा हमारा, this is d y over d x, और किस पॉइंट पे आएगा आपका, माइनस के साइन को आप ऊपर ले आओ और ये आएगा अल्फा इंटू बीटा, या फिर इसको कितना लिख सकते हैं, d x over d y, और किस पॉइंट पे, अल्फा एंड बीटा पे। तो ये है हमारा slope tangent या normal का निकालने का सिंपल सा कॉन्सेप्ट। अब हमने देखा करा क्या, सिर्फ डिफ्रेंशिएट किया। अब देखो यहाँ पे अलग-अलग कंडीशंस देते हैं, अलग-अलग तरह से वो क्वेश्चन बनाते हैं आपको स्लोप निकालने के लिए, ठीक है। तो आप किस तरह से हमें क्वेश्चन मिल सकते हैं बोर्ड में, तो हम आज की क्लास में ये देखते हैं। और आज की क्लास के बाद आप इक्वेशन ऑफ tangent तो मैंने बोला है आप नेक्स्ट क्लास में आप देखोगे, और नहीं तो आप उसको भी कर ही पाओगे आज की क्लास के बाद। और स्लोप का जो भी क्वेश्चन होगा, क्योंकि स्लोप फाइंड आउट हो गया तो हम इक्वेशन तो बना ही लेते हैं किसी भी लाइन की। तो स्लोप के जितने भी क्वेश्चंस हैं आज की क्लास के बाद आपके वो सारे के सारे क्लियर होने वाले हैं, ठीक है। तो चलो अब हम आते हैं अपनी आज की क्लास पर, किस तरह के क्वेश्चन हमें मिलने वाले हैं जो हमने अभी तक सीखा उसको, ठीक है। तो आप इसको एक बार नोट करो। चलो अब देखते हैं, देखो हमारा जो फर्स्ट टाइप क्वेश्चन है, टाइप वन आप इसको यहाँ पर बोल सकते हो। टाइप वन क्वेश्चन जो हमें मिलेगा वो क्या है, सिंपल सा क्वेश्चन है, फाइंड द स्लोप या फिर gradient of tangent and normal to the curve. एक कर्व दे दिया, एक पर्टिकुलर पॉइंट दे दिया, tangent और normal के लिए आपको स्लोप पूछा जा रहा है। अब मुझे करना क्या है, देखो फटाफट करते हैं। X square plus y square plus three y is equal to five, curve दिया है ये, मैंने सीखा था डिफ्रेंशिएट करना है, डिफ्रेंशिएट करूंगा तो two x plus two y into d y over d x, ठीक है, plus three into d y over d x is equal to zero. या फिर यहां से मैं कितना बोल सकता हूं, two x plus two y plus three d y over d x हमने ले लिया कॉमन, और ये आ गया आपका जीरो। तो d y over d x की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, d y over d x की वैल्यू आ गई आपकी माइनस का two x divided by two y plus three. अब ये मुझे पता है, डिफ्रेंशिएट किया है मैंने, तो ये हर जगह पर स्लोप बता रहा है। अब मुझे किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे चाहिए तो हम लिखेंगे या slope of tangent At किस पॉइंट की बात चल रही थी हमारी, वन कॉमा वन की, वन कॉमा वन की, तो d y over d x at one comma one is equal to minus two into one divided by two into one plus three, कितना आ गया, माइनस टू डिवाइडेड बाय ये हो गया आपका फाइव, टू प्लस थ्री फाइव, ठीक है। अब ये आ गया। अब आपको सेकंड इसमें क्या पूछा गया, स्लोप ऑफ normal. तो स्लोप ऑफ normal हमने क्या पढ़ा था अभी, slope of normal is equal to minus one upon slope of tangent, कुछ ऐसे ही था, या हमने इसको इस फॉर्म में लिखा था minus one over d y over d x, ठीक है, और जो पॉइंट था अल्फा बीटा, या फिर हमने इसको पढ़ा था डी वाई, वो sorry d x over d y, किसी भी फॉर्म में आप जैसे भी जिस भी बुक से करते हो हर तरह से आपको आंसर वही मिलना है, डी एक्स ओवर डी वाई। तो हमें करना क्या है, सिंपल सा concept, minus two upon five है, इसको क्या करना है वन अपॉन, तो ये कितना आ गया फाइव अपॉन, और माइनस फॉर्मूले का है स्लोप का, तो minus minus plus five upon two, ये हो गया आपका स्लोप ऑफ normal. तो अब देखो एक अगर पॉजिटिव है तो दूसरा निगेटिव है, एक निगेटिव है तो दूसरा पॉजिटिव है, क्योंकि माइनस का साइन फॉर्मूले में आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट टाइप का बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन जो हमें मिल सकता है कुछ इस तरह से, ठीक है। अब चलो अब हम देखते हैं फटाफट सेकंड टाइप का क्वेश्चन किस तरह से मिलने वाला है हमें। चलिए अब देखते हैं हम अपना question number two, show that the tangents to the curve, this one curve at the points where x equal to 2 and x equal to minus 2 are parallel. Means यहाँ पर बोला गया है कि भाई इस कर्व के ऊपर इन दो पॉइंट्स पे आपने टेंजेंट्स को ड्रॉ किया है और वो दोनों टेंजेंट्स कैसे हैं आपके पैरेलल हैं। तो बेटा मुझे पता है अगर पैरेलल है तो मुझे कंडीशन कैसे मिल जाएगी, m1 is equal to m2। Means मुझे करना क्या है, पहले ये भाई जो ग्राफ दिया है इस ग्राफ को देखना है, फंक्शन जो दिया हुआ है फंक्शन को करना है डिफ्रेंशिएट, फंक्शन को किया डिफ्रेंशिएट, ये आ गया 21x square plus zero, ठीक है, 21x square plus zero. अब करना क्या है, dy over dx निकालना है और किस पे निकालना है, x equal to 2 पर, x equal to 2 पर यानी 21, 2 का स्क्वायर मीन्स 21 इंटू 4 यानी ये हो गया 84, 84 है ये आपका 84। सेकंड क्या करेंगे हम फटाफट निकालेंगे dy over dx निकालेंगे और ये कहाँ निकालेंगे, x equal to minus two पे निकालेंगे। अब देखो बेटा माइनस टू पे निकाला कितना आ गया, ट्वेंटी वन इंटू फोर आ गया, दोबारा से ये भी 84 आ गया। मीन्स दोनों अगर आपके इक्वल हैं तो यहाँ से मुझे क्या मिल गया, m1 is equal to m2, m1 equal to m2 मिल गया। अब आपको करना क्या है, एक छोटी सी लाइन यहाँ पे सजा के लिख देनी है कि भाई slope of this curve at x equal to 2 and x equal to minus two are equal.
Then these two slopes are parallel to each other. बस इतना सा सजाया आपने और आपको इसके मार्क्स मिल गए, ठीक है। तो ये है आपका एक क्वेश्चन जो इस तरह से आपको मिल सकता है, पैरेलल का मिल सकता है, या फिर बेटा वो इसी में क्या कह सकता था, वो आपको कह देता है कि स्लोप परपेंडिकुलर आ रहे हैं। अगर परपेंडिकुलर का क्वेश्चन मिल गया तो मुझे क्या करना है भाई, तो करना है m one equal to m two, दोनों का मल्टीप्लाई करके दिखा देना, माइनस वन आ जाता है, माइनस वन आ गया तो फिर से आपको वही नीचे सजा देना है कि भाई m one into m two equal to minus one, hence these two tangents are perpendicular to each other, ठीक है। इस तरह से एक क्वेश्चन आपको मिल सकता है। अब आते हैं नेक्स्ट कैसा क्वेश्चन मिल सकता है और क्या मॉडिफाई वो इसमें कर सकता है। देखो यहाँ पे जो मॉडिफिकेशन है मैं देख रहा हूँ वो मॉडिफिकेशन कुछ नहीं है, एक नया कॉन्सेप्ट जो मैं कर रहा हूँ वो सिर्फ एक डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ, डिफ्रेंशिएट करके उस पॉइंट को मैं पुट कर रहा हूँ। बाकी मैं इलेवेंथ वाला चैप्टर ही यूज कर रहा हूँ स्ट्रेट लाइन्स का, तो इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में वो कॉन्सेप्ट बताया था, वो कॉन्सेप्ट याद रखो, डिफ्रेंशिएट करो, पॉइंट पुट करो और क्वेश्चन कर दो, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब बेटा देखो ये है क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है, टाइप थ्री टाइप का, जितने क्वेश्चन करा रहा हूं हर अलग-अलग टाइप के ही हैं। अब यहाँ क्या दिया है, at what points on the curve, curve दे दिया, the tangents are parallel to y axis. अब मुझे इस क्वेश्चन में क्या है ना, पॉइंट नहीं दिया, उस पॉइंट के बारे में पूछ रहा है कि भाई कौन से वाले पॉइंट पे अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ करता हूं इस कर्व के तो वो वाई एक्सिस के पैरेलल होगा, ठीक है, पैरेलल टू वाई एक्सिस। अब ये मुझे इस क्वेश्चन का हिंट है। तो पहले मुझे करना क्या है भाई, पहले तो जो हमने सीखा है हम वही करेंगे, x square plus y square minus two x minus four y plus one equal to zero. तो पहले डिफ्रेंशिएट ही करेंगे, two x plus two y into d y over d x minus two minus four into d y over d x plus one का जीरो इक्वल टू जीरो का तो जीरो है ही, ठीक है। सब में से टू कॉमन ले रहा हूं और एक्स और एक्स माइनस टू, ठीक है, टू कॉमन लिया तो टू तो आपका पूरा का, अगर चलो इसको ऐसे कर लेते हैं, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म एक तरफ, या टू कॉमन लेके पहले लिख दूं मैं यहाँ पर क्योंकि किसी को फिर कंफ्यूजन ना हो। D y over d x हो गया, माइनस वन हो गया, minus two d y over d x हो गया। अब हमें इतना तो पता ही है भाई d y over d x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो ये कितना हो गया, एक्स माइनस वन एक तरफ करते हैं plus y minus two d y over d x एक तरफ करते हैं, और ये क्या कर दिया हमने इक्वल टू जीरो। तो d y over d x की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, minus x minus one upon y minus two, ये इतना मिल गया, ठीक है। अब अगर बेटा ये इतना मिला तो देखो अब मुझे बोला क्या जा रहा था भाई, यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे है, वो पॉइंट पे जब टेंजेंट ड्रॉ करता हूं तो वो पैरेलल है वाई एक्सिस के। तो अब हमें यहाँ करना क्या पड़ेगा, let the points on which when we draw the tangent is parallel to y axis is alpha comma beta. अब इसके बाद मुझे क्या करना है, अब ये पॉइंट है तो ये इसमें पुट करना है, मतलब मुझे स्लोप फाइंड आउट करना है, dy over dx at alpha beta. Alpha beta निकालेंगे कितना आ गया, minus alpha minus one beta minus two. अब मुझे इसके आगे क्या पता है भाई, अगर ये टेंजेंट है, इस पॉइंट पे जब टेंजेंट ड्रॉ कर रहा हूँ तो वाई एक्सिस के पैरेलल है, तब हम क्या लिखेंगे, we know the slope of any line which is parallel to y axis. अब कोई भी लाइन अगर y axis के पैरेलल है is not defined, ठीक है, नॉट डिफाइन, नॉट डिफाइन को हम यहाँ क्यों यूज करेंगे, वन अपॉन जीरो। अब वन अपॉन जीरो क्यों करेंगे वो देखते हैं। देखो minus alpha minus one upon beta minus two equal to one upon zero. अगर इन्फिनिटी लिख लेते तो सॉल्व करने में प्रॉब्लम होती। तो अब यहाँ से कितनी वैल्यू आ गई, beta minus two is equal to zero, यानी बीटा की वैल्यू कितनी आ गई, टू। अब बीटा की वैल्यू टू, अब अल्फा की वैल्यू चाहिए। अब अगर अल्फा की वैल्यू चाहिए तो देखो ये वाला पॉइंट बेटा टेंजेंट पर भी है और ये पॉइंट इस कर्व पर भी है, तो अल्फा बीटा क्या करेगा, इसको भी सेटिस्फाई करेगा। अब अल्फा बीटा सेटिस्फाई करेगा तो on putting alpha into beta on the curve. अब अगर इस कर्व पे पुट करता हूं तो कितना आ गया आपका, देखो this is alpha square plus beta square minus two alpha minus four beta plus one equal to zero. Value put करो, अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आ गई, फोर आ गई, टू का square minus two alpha minus four into two plus one equal to zero, यानी alpha square plus four minus two alpha minus eight plus one equal to zero, कुछ इतना ही आएगा, ठीक है। तो ये कितना आ गया, alpha square minus two alpha four plus one five minus eight यानी minus three is equal to zero. अब ये बन गई एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करके हम क्या कर सकते हैं, अल्फा की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ से इसको सॉल्व करता हूँ, बेटा ये हटाते हैं, अब अगर इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ गया, अल्फा स्क्वायर माइनस कितना लिख सकते हैं इसको, थ्री माइनस टू, ऐसे ही ना कुछ, ठीक है। कितना आ रहा है, आ, थ्री अल्फा, हाँ, और लाना कितना है टू, तो three minus one, sorry three minus one. अब three minus one alpha minus three equal to zero, alpha square minus three alpha plus alpha minus three equal to zero, alpha alpha minus three plus one alpha minus three equal to zero, यानी alpha minus three and alpha plus one equal to zero, यानी अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, एक वैल्यू आ गई प्लस का थ्री और एक वैल्यू अल्फा की आ गई माइनस का वन, ठीक है। अल्फा की दो वैल्यूज आ गई। अब अल्फा की दो वैल्यूज आ गई तो आपके पॉइंट क्या हो गए, पॉइंट हो गए अल्फा और बीटा आपके पॉइंट्स थे, यानी अल्फा कितना है आपका, अल्फा थ्री भी है तो बीटा टू है, अल्फा माइनस वन है तो वो भी बीटा टू है, क्योंकि बीटा की वैल्यू तो यही है। तो ये आपके क्या होगा, ये वो पॉइंट्स हो गए जिन पॉइंट्स के ऊपर आप जब टेंजेंट्स ड्रॉ करोगे तो वो कैसे होंगे, वाई एक्सिस के पैरेलल होंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर, ठीक। अब देखो ये क्वेश्चन आपका हुआ कंप्लीट। ये क्वेश्चन जो है थोड़ा बड़ा है, ये फोर मार्क का क्वेश्चन है, ये बोर्ड में मिलता है। इसी में आगे अभी हम जब क्वेश्चन निकालना सीखेंगे तो वो आगे आपसे यहाँ पे क्वेश्चन भी पूछ लेता है टेंजेंट की। तो इक्वेशन के लिए क्वेश्चन हम कल की क्लास में देखने वाले हैं। अब चलो एक क्वेश्चन और देखते हैं जो नेक्स्ट इसमें किस तरह का मिल सकता है मुझे, ठीक। चलो बेटा नेक्स्ट टाइप क्वेश्चन देखते हैं। ये भी आपका जो क्वेश्चन है ये भी फोर मार्कर क्वेश्चन है, फोर मार्क्स में मिलता है आपको। अब यहाँ दिया क्या है, find the points, S bracket में है, मे बी एक से ज्यादा पॉइंट मिल जाए। ऑन the curve, curve दे दिया, which on which the tangent lines are parallel to. अब जो टेंजेंट है इस पे हम कोई पॉइंट फाइंड आउट करना है, जब उसके ऊपर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं वो टेंजेंट जो है वो इस लाइन के पैरेलल है। तो देखो अब टेंजेंट है तो पहले तो मुझे करना क्या है, अभी तक हम इतना तो समझ ही चुके हैं, d y over d x find out करना है। ये हो गया three x square minus four x minus one, इससे निकाल दिया हमने, ठीक है। अब पॉइंट है तो पॉइंट हमने क्या सीखा है, let point is alpha beta. अब अल्फा बीटा तो d y over d x कहाँ निकालेंगे हम, इसको फटाफट निकालेंगे। अल्फा बीटा कितना हो गया, three alpha square minus four alpha minus one, हमने यहाँ निकाल दिया इसका, ठीक है। अब बोला क्या था कि भाई ये जो है ये क्या है, इसके ऊपर जब जो टेंजेंट ड्रॉ किया गया है, मतलब ये जिस टेंजेंट का स्लोप है वो इस लाइन के पैरेलल है। तो स्लोप ऑफ लाइन, पहले मैं उस स्लोप का निकालता हूँ, slope of line y equal to three x minus two ninety five, तो इसका स्लोप कितना आ गया थ्री। कैसे, y equal to m x plus c से कंपेयर करने पर स्लोप थ्री मिल गया। अब स्लोप क्या होगा, ठीक, स्लोप है पैरेलल बोला गया है, the slope of tangent is parallel to given line, hence अब स्लोप अगर होता है पैरेलल तो हमने पढ़ा है m one equal to m two, मतलब ये किसके इक्वल होगा, इसके होगा, means three alpha square minus four alpha minus one equal to three, three alpha square minus four alpha, ये इस तरफ आ गया तो minus four equal to zero, ठीक है, कुछ इतना ही आ गया आपका। अब अगर ये इतना आ गया तो इसको मैं कितना लिख सकता हूँ, three alpha square minus six minus two alpha minus four equal to zero, three alpha square minus six alpha plus two alpha minus four equal to zero. यहाँ से हम कितना कॉमन ले लें, three alpha कॉमन ले लेते हैं, माइनस कितना आ गया two plus one common, two common ले लेते हैं, alpha minus two equal to zero, this is alpha minus two and three alpha plus two equal to zero, यानी अल्फा की एक वैल्यू टू आ गई और अल्फा की एक वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का टू बाय थ्री। अब ये दो वैल्यूज मुझे मिल गई अल्फा की। अब अगर अल्फा की दो वैल्यूज मिली बेटा तो बीटा कैसे निकाल सकता हूँ? अब बीटा निकालने के लिए क्या कंडीशन है, अल्फा बीटा कहाँ होंगे, हमने लास्ट क्वेश्चन में भी देखा, अल्फा बीटा भाई इसको सेटिस्फाई करेंगे, अल्फा इसको करेंगे कर्व को, यहाँ पर मत पुट कर देना, कर्व को सेटिस्फाई करेंगे, alpha beta will also lies on given curve. अब अगर इस पे करेंगे तो कितना हो गया, बीटा इज इक्वल टू कितना आ गया था आपका, ये मैंने पुट किया था तो ये था आपका alpha cube minus two alpha square minus alpha, ठीक है। तो इसको अगर मैं पुट करता हूँ बीटा कितना आ गया, अल्फा कॉमन ले लेते हैं, alpha square minus two alpha minus alpha, कुछ इतना ही आएगा, या फिर आप डायरेक्टली यहाँ पुट कर सकते हो। अब एक बार अल्फा की वैल्यू टू पुट कर लो, बीटा कितना आ गया two, alpha square four minus alpha in two into two four minus two, ठीक है, इतना ही आएगा, दोनों कैंसिल आउट, ये कितना आ गया, बीटा की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस फोर आ गई। सिमिलरली एक बार अल्फा की वैल्यू आप कितनी पुट कर लो, यहाँ पे कितना आया था आपका माइनस टू बाय थ्री, तो एक वैल्यू आप यहाँ से निकाल देंगे, ठीक है। तो अब ये आपके दोनों पॉइंट्स आ गए और दोनों पॉइंट्स अगर आपको मिल जाते हैं तो यहाँ से आप क्या बोलोगे भाई आपके दो पॉइंट्स आपको जो थे वो आपके आंसर हैं, ठीक है। तो अब यार बेटा इस तरह से इसके क्वेश्चन मिलते हैं, ये चीज तो आप कर ही पाओगे, तो इसको स्किप कर रहा हूँ। अब इस तरह के क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं बोर्ड में, और जो आपको टेंजेंट या normal का स्लोप फाइंड आउट करने के लिए बोला जाता है, वो इस तरह के मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो मिल सकते हैं, ठीक। अब आप इसके रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं वो आप कर सकते हो, कोई ना आए तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताना। जैसा मैंने आपको बोला है कि भाई applicationofderivatives के हम कम से कम छह वीडियो में इस पूरे टॉपिक को कवर करने वाले हैं, ये सेकंड ही वीडियो थी आपकी, ठीक है। तो लास्ट वीडियो एक हम देखेंगे जहां आपके डाउट्स और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो बचे हैं एग्जाम में आए हुए वो मैं वहां पर कवर करूंगा उनको। और नेक्स्ट क्लास में हम सीखने वाले हैं इक्वेशन of tangent कैसे फाइंड आउट करनी है, normal इक्वेशन की कैसे, कैसे फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो वहां तक हम पहुंचेंगे और ये टॉपिक आपका क्लियर हो गया होगा आराम से। तो और जो नए स्टूडेंट्स थे अब उनके लिए थोड़ा सा कि भाई आपको करना क्या है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेना है ताकि आपके पास हम जब भी वीडियो अपलोड करें टाइम पर नोटिफिकेशन पहुंचे और आप हमारे साथ साथ उसको स्टडी करें, ठीक है। चलो फिर आज की क्लास बस इतना करते हैं और कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताओगे।